स्टूडेंट्स, आप लोग उम्मीद है कि 1st Year Mathematics की तैयारी कर रहे होंगे। हम लोग इसमें 1st Year Mathematics के mcqs देखेंगे और थोड़ा बहुत उन्हें जहाँ तक सॉल्व हो सकता है थोड़ा बहुत सॉल्व करने की कोशिश भी करेंगे। तो पहला mcqs है आपके पास N C eight is equal to N C twelve, बताना है कि इसमें एन क्या होगा, तो इसका आंसर है ट्वेंटी। अ, आप बच्चों को याद होगा कि अगर आप लोगों ने सेवन चैप्टर किया है तो N C eight is equal to N C twelve, तो जब आप इसको लॉ लगाएंगे तो ये आप एन माइनस एट भी लिख सकते हैं इक्वल्स टू एन सी ट्वेल्व। तो एन माइनस एट को आप ट्वेल्व के बराबर रखेंगे तो एट जाके ऐड हो जाएगा, तो ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी आंसर आ जाएगा, राइट। तो इसके बाद है आपके पास in how many ways can a necklace of four beads of different colours be made, तो इसका आंसर ट्वेल्व है। आ, इसकी जो टोटल टर्म्स हैं थर्टीन है, राइट। वो पूछ रहे हैं कि लास्ट से सिक्स सिक्स टर्म कौन से नंबर की बनेगी, तो अगर नंबर थर्टीन है तो उसकी टर्म बनेगी फोर्टीन। जब आपको लास्ट से काउंट करना शुरू करेंगे तो सेवन्थ नंबर पर आएगा। कॉसिकेंट्स के टू ट्वेंटी, कॉट्स के टू ट्वेंटी, ये वन है, राइट। अगर जो आइडेंटिटीज़ हैं वो बच्चों आप लोगों ने याद रखनी है, वो अपना होल्ड करती हैं लॉ कि अगर ये एंगल सेम होना चाहिए, right. Minus five one zero degree किस क्वाड्रेंट में आएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। आपने इसको tan alpha plus beta minus tan alpha minus beta करके एवेल्युएट करना है, सॉल्व करना है तो वन आएगा। ये टेन पॉइंट टू का सवाल है। आपने टेन एक्स बाई टू का पीरियड निकालना है, तो पीरियड निकालने के लिए मैं बता दूं अगर टेन एक्स बाई टू है तो आप एक्स बाई सेवन है सॉरी, तो आप टेन का पीरियड होता है पाई, वो ऐड करवा देंगे। तो जब आप इसमें से वन बाई सेवन कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस सेवन पाई आ जाएगा, तो आपका जो आंसर होगा वो सेवन पाई है। इसके बाद what is the area of the triangle, आपके पास आपने एरिया निकालना है, आपको ए और बी और गैमा दिया हुआ है, तो जब भी uh, दो साइडें और एक एंगल दिया हो तो एरिया निकालने के लिए आप बच्चों ने one by two A B sine gamma, तो ये फार्मूला लगाना है। आपके पास ए भी है, बी भी है, गैमा भी है, आप इजीली एरिया निकाल सकते हैं। ये इतना आंसर आएगा। अच्छा, what does cos cos inverse is equal to, cos cos inverse से कट जाएगा तो वन आंसर आ जाएगा। आपने इसका सोल्यूशन निकालना है, फार्मूला वगैरह लगा के कॉमन वगैरह लेके, तो इसका नाइन्टी डिग्री आएगा। या आप ये भी कर सकते हैं कि अगर आपके पास, मैं आपको थोड़ा सॉल्व करके बता देता हूँ, आप बच्चों के पास था cos two x plus sine two x, आपने बताना था कि कौन सा इसमें से सोल्यूशन है जो कि माइनस वन देगा, तो आप बारी बारी एक्स जगह पुट कर दें। अगर आप नाइन्टी पुट करेंगे तो नाइन्टी पुट करने से आ, ये वन एटी हो जाएगा और कॉस वन एटी, ये भी साइन वन एटी हो जाएगा, साइन वन एटी जीरो होता है, कॉस वन एटी माइनस वन होता है, तो ये बराबर आ जाएगा, राइट। तो इस तरह करना है। इसके बाद आ, कुछ और mcq देखते हैं। ये वाले the modulus of complex number, आपने इनको मल्टीप्लाई करवाना है। <coughs> मल्टीप्लाई करवाने के बाद ये एक टर्म बच जाएगी, मैं इसको आपको करवा के दिखाता हूँ। One plus two iota 1 माइनस टू आयोटा, ये फॉर्मूला बन जाएगा 1 स्क्वायर माइनस टू आयोटा का square 1 minus four, uh, iota square, iota square minus one होता है तो 5 आ जाएगा, तो इसका मॉडुलस भी एक्चुअली 5 ही आएगा, अ, अंडर रूट के साथ, तो अंडर रूट 5। इसके बाद आपके पास है, uh, which of the following represent minus iota raise to power 18, ये आप लोगों ने हल कर लेना, माइनस वन आएगा। The converse of a conditional Q implies P, इसका जो कन्वर्स है आपने लिखना है, इसका कन्वर्स है इसी को उल्टा कर देना है, अगर ये फर्स्ट में आ जाएगा और ये लास्ट में चला जाएगा तो ये कन्वर्स होगा, उलट होता है। फॉर what value of के, अच्छा क्यू की वैल्यू आपने कैलकुलेट करनी है, इन दोनों का डिटरमिनेंट निकालिएगा, डिटरमिनेंट निकाल कर आपने, आ, इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। आप बच्चों ने इसका डिटरमिनेंट निकालना है, क्यू क्यू से, थ्री थ्री से, फिर थ्री थ्री से, सिक्सटीन फोर से। मैं इसको रेज कर देता हूँ। तो आपने दोनों का डिटरमिनेंट निकाल के आपने इसको चेक करना है। ये आपके पास iota zero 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 iota zero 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 iota, आपने एक्स थ्री निकालना है तो ये माइनस एक्स के बराबर आएगा। For a polynomial f of x, if f of 1 is 0 then which of the following is a factor of f of x. तो अगर एफ ऑफ 1 0 है तो आपने बताना है, अच्छा ये आपका आसान हल ये है कि जो 1 दिया हुआ है ये पुट करें, यहाँ पे पुट करेंगे तो 2 आ जाएगा तो फैक्टर नहीं है, यहाँ पे पुट करेंगे तब भी 2 आ जाएगा तो फैक्टर नहीं है, यहाँ पे पुट करेंगे तो 1 का स्क्वायर ठीक हो गया, ये 1 आएगा और ये 0 आ जाएगा और ये 0 आएगा। तो जो लीनियर पावर है वो ये है, तो इस वजह से इसको करेक्ट किया हुआ है। टेक्निकली तो ये भी ठीक बनता है। X minus two is a factor of this, आपने x is equal to 2 इसमें पुट करना है और इसको 0 के बराबर रखकर k की वैल्यू निकालनी है जो कि 2 आएगी। ये पार्शियल फ्रैक्शन का सवाल है, इसका करेक्ट ऑप्शन मेंशन है। आपके पास a, a, a minus three comma six comma b plus three A P में है, बताना है ए प्लस बी किसके बराबर आएगा। Sum of a G P is, इसका सम करेंगे सर ये इन्फिनिटी है तो S infinity is equal to A one over one minus R. तो ए वन आप बच्चों के पास है साइन थर्टी, साइन थर्टी चेक कर लीजिएगा कितना होता है, आई थिंक वन बाई टू होता है, और वन माइनस आर, वन माइनस जो आर है वो बनेगा sine square theta, sine square thirty. इधर भी आप वन ओवर टू का स्क्वायर पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। इसके बाद है one solution of an equation, एक इक्वेशन दी हुई है sine x plus cos x की पावर स्क्वायर, तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसके बराबर आएगा। इसको आपने मल्टीप्लाई करवाना है एट आयोटा इंटू आपके पास है, अ, eight iota into under root eight iota plus one, इसको मल्टीप्लाई करवाना है, इसका मॉडुलस निकालेंगे 24 आएगा। आयोटा की पावर हल करनी है तो आता है आपको, पहले में था, अ, कन्वर्स, इसमें है इनवर्स। इनवर्स में आपने सेम सीक्वेंस रखनी है, बस उनके साथ निगेशन लगा देनी है, ठीक है। आप अगर इसका डिटरमिनेंट निकाल लेंगे तो जीरो आएगा, बिकॉज अगर तमाम वैल्यूज सेम है तो डिटरमिनेंट जीरो होता है। अ, ओके जी, इसको कर, करते हैं हल। X plus three, three x, X plus three, three x, ये एक्स प्लस फोर है और थ्री और फाइव, राइट। अ, मैं इसका तरीका बता देता हूँ। थ्री और फाइव आपने जस्ट इसका बच्चों डिटरमिनेंट निकालना है और ज़ीरो के बराबर रखना है। तो, अ, फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स प्लस फोर के साथ और थ्री थ्री दा नाइन आ जाएगा, तो five x plus twenty minus nine x equal to zero, तो ये आ जाएगा twenty minus four x, x की वैल्यू निकालेंगे तो फाइव आ जाएगी। तो फाइव पे इसका कोई, अ, सोल्यूशन नहीं होगा, इसलिए इन, इन्होंने फाइव को क्लिक, क्लिक किया हुआ है। ओके जी, which of the following is the remainder when this is divide by this, ये आपने चेक करना है, इसका आंसर सिक्स आएगा। माइनस वन जो है वो इस इक्वेशन का रूट है, बताएं पी की वैल्यू क्या होगी। कोई भी बच्चों अगर रूट वाला क्वेश्चन आ जाता है तो आपने डायरेक्टली वो चीज़ वैल्यू पुट कर देनी है और पी निकाल लेना है। ये पार्शियल फ्रैक्शन भी हो गया, ठीक है। A H arithmetic, are the A M H M between six and eight, then A H is, ये चेक कर लेना आप लोगों ने कितना आता है। If one is a positive G M between secant theta and cosecant theta tan theta, then the value of theta is, आपने जी एम के थ्रू कैलकुलेट करना है, अंडर रूट ए बी। इसके बाद है आपने, अ, मॉडुलस निकालना है। मॉडुलस निकालने का तरीका मैं बता देता हूँ। पहले आप, अ, one plus two iota, one minus two iota, पहले भी हमने मॉड-, मॉडुलस का सवाल बहुत आ रहा है तो इसलिए हम इसको कर लेते हैं। One plus two iota, one minus two iota, इसको बच्चों आप लोग रैशनलाइज करें पहले, तो ऊपर आ जाएगा वन प्लस टू आयोटा का स्क्वायर, नीचे ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी, तो टू आयोटा आ जाएगा, और नीचे one minus four iota square, ये माइनस फोर आयोटा, ये माइनस फोर हो जाएगा, ये प्लस फोर आयोटा, ये माइनस वन प्लस ये फाइव आ जाएगा, तो बच्चों ये आ जाएगा minus three over five plus four over five. ये तो इसकी आपने सिंप्लीफाइड फॉर्म कर ली। इसका जब आप लोग लेंगे ना, अ, मॉडुलस, तो मॉडुलस लेने के लिए आप बच्चों को ये करना पड़ता है कि आप अंडर रूट लें, इस टर्म का स्क्वायर लें और इस टर्म का स्क्वायर लें, फोर ओवर फाइव का, इसका स्क्वायर लेके सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा। इस तरह मॉडुलस निकालते हैं। किधर गया ये? ओके, मॉडुलस आ गया, ये वन आना चाहिए। विच द फॉलोइंग, अच्छा माइनस आयोटा की पावर सेवनटीन, ये हल कर चुके हैं आप लोग, माइनस आयोटा आएगा। उसके बाद है तक कॉन्ट्रा पॉजिटिव, इसका चेक करना है कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होगा। कॉन्ट्रा पॉजिटिव आप लोगों ने ये पढ़ लेना है, ये चार पांच चीज़ें पढ़ लेनी है, कन्वर्स, इनवर्स, कॉन्ट्रा पॉजिटिव, टोटोलॉजी वगैरह, ये तीन चार चीज़ें हैं। ये यूनिट नंबर, अ, टू, टू से टू पॉइंट फोर में से एक सवाल आता है। इसका बच्चों आप लोगों ने डिटरमिनेंट निकालना है तो माइनस वन के बराबर आएगा।
कौन सा मैट्रिक्स अपना खुद का इन्वर्स है, तो आपने इनका इन्वर्स निकाल के चेक करना है तो वो आ जाएगा। With the following is the factor of the following. आपने x is equal to 2 रखा, इधर पुट किया, अगर 0 आ जाए तो वो फैक्टर होगा। इसको पुट करें, इसको पुट करें, इसको पुट करें, जिसको पुट करके 0 आ रहा है वो फैक्टर होगा। इसके बाद आपने इसका रिमाइंडर निकालना है डिवाइड करवा के, ये पैरेलल है। अच्छा, what is the value of P, ये जो नंबर्स हैं ये एच पी में है, ठीक है। एच पी का आपको कॉन्सेप्ट पता होगा, अगर और आप इसका रेसिप्रोकल लेंगे 3 5 और पी, तो ये आ जाएगा बच्चों ए पी में, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में। फिर इनका बस आप डिफरेंस निकाल लें तो ये आ जाएगा आंसर। ये आपको वैल्यू दी हुई, आपने डिफरेंस निकालना है। A boy has 7 trousers and 10 shirts, how many then selected a trouser and shirt, ये चेक करना है आपने, राइट। इसके बाद है what is the sum of the series, आपने बताना है कि ये जो सीरीज दी हुई है इसका सम क्या आएगा, राइट। तो सम निकालने के लिए बच्चों मैंने बताया था S infinity is equal to A one over one minus R, तो ए वन भी दिया हुआ है और आर भी दिया हुआ है आपको। If a fair die is rolled then what is the probability that the top is the prime number, आपने वो प्रोबेबिलिटी वाला क्वेश्चन करके देना है इनको। For what value of x the binomial expression is valid, ये आप कॉमन लेंगे तो यहाँ पर 1 बच जाएगा। मैं चेक कर आपको लिख कर दिखाता हूँ। टू माइनस एक्स बाई टू का इन्वर्स, जब आप इसमें से कॉमन लेंगे 2 तो ये आ जाएगा 1 माइनस एक्स बाई फोर का इन्वर्स। तो यहाँ पे कितना आ गया बच्चों, 4 आ गया। तो ये x must be less than 4, ये इस नंबर की बात हो रही है। ओके बच्चों, ये आ गया। How many lines can be drawn between the 5 points in a plane? 10. Which term is the middle term in the expansion? ये चेक कर लेना है मिडिल टर्म का फॉर्मूला। इसके बाद है the radian measurement of the central angle of a circle, circle of a radius 6 centimetre. अच्छा, ये रेडियस दिया हुआ है, ये लेंथ दी हुई है, आपने थीटा निकालना है, S is equal to R theta या L is equal to R theta लगा के। इनमें से बताना है कौन सी आइडेंटिटी ट्रू है। फार्मूले याद करके जाने हैं, फार्मूले नहीं मिलेंगे। ये किसके बराबर होता है, आपने कॉस अल्फा माइनस बीटा का फार्मूला लगा के चेक कर लें। इसका पीरियड निकालना है, इसका पीरियड आप इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ इस टू एक्स के थ्रू निकालना है। कहते हैं तो मैं निकाल देता हूँ, ये आ जाएगा साइन टू एक्स। तो जब आप इसके sine two x plus two pi लिखेंगे, इसमें से टू पाई, टू कॉमन लेंगे तो पाई बच जाएगा, तो पाई इसका आंसर है, राइट।
ठीक है, अ, अभी जो इसके बाद है आपके पास in a right angle triangle A B C if the length of two perpendicular side ये लो, अ, are 5 3, then what will the angle of the third side, तो आपका 4 आंसर आएगा। R is the circumradius of a triangle A B C, then R की वैल्यू बतानी है, ये फार्मूला याद होगा आपको, 12.8 करेंगे तो। इसके बाद है जी, अ, इसकी रेंज निकालें, ये 13.2, अ, 11.2 में रेंज डोमेन होगी, आपने लाजमी याद करके जानी है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की। इसका आपने आंसर निकालना है तो ये एन पाई, अ, के बराबर है। क्लोज अंडर मल्टीप्लिकेशन और एडिशन ये बताना है आपने। क्लोज चेक करना आता होगा, तमाम, अ, नंबर्स को आपस में ऐड करें, मल्टीप्लाई करवाएं, अगर उसी में से आंसर आ रहा है तो वो क्लोज है। Which of the following set is equal to this, तो ये इसके बराबर है। इसका अंडर रूट लेंगे तो अंडर रूट 2 आएगा। बहुत सारे बच्चों ने ये आंसर किया था जब मैंने पेपर चेक किए थे। तो बच्चों ये इसलिए नहीं है क्योंकि उन्होंने पूछ कहा हुआ है क्यू, क्यू क्या होता है, क्यू होता है रैशनल नंबर, तो अंडर रूट 2 जो होता है वो इरेशनल होता है, तो वो इस डोमेन में नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा, सही है। इसके बाद आपके पास आ जाएगा which of the following binary relation from A to B is a function, तो ये, अ, ए टू बी फंक्शन होगा। ये आपने रूल्स चेक करके निशान लगाना है। Let A and B by square matrix, तो ये इसका फ-, है। If two roots of a cubic equation of 0 and iota, then the cubic equation is this. What could be the partial fraction of this? इसकी पार्शियल फ्रैक्शन आपने लिखनी है। उसके बाद है what is the sum of the n terms of the sequence with n term, ये एन टर्म दी हुई आपने, इसका सम बताना है। उसके बाद आपके पास है how many diagonals can be drawn in the hexagon, ये है इसका answer. For what least value of this is true is 4। या आपने ये, अ, जो है ना फैक्टोरियल को चेक करके पुट करना है। अच्छा जी, इसकी आपने वैल्यू कैलकुलेट की तो सेवन बाई सिक्स आएगा, sine square theta is equal to one by seven. ये आप बच्चों ने ट्रिग्नोमेट्री की भी होगी तो आपने साइन थ्री थीटा कैलकुलेट करना है, वो 6 आएगा फार्मूले में पुट करके। पीरियड बताना है इसका 10 पाई, इसका आपने एरिया निकालना है। जब दो स-, दो एक साइड और दो एंगल दिए हो तो आपने एरिया का फार्मूला चेक करना है, फिर पुट करना है, तो ये आएगा। साइन साइन इनवर्स ये कट के 1 आ जाएगा। बहुत सारे, अ, MCQs रिपीट हो रहे हैं। उसके बाद सोल्यूशन कौन सा नहीं है आपने बताना है। विद द फॉलोइंग, ये 14 चैप्टर का है, इसका आंसर 60 है। इसके बाद लास्ट MCQs है। In how many ways can a person be seated in a round table? 4 factorial, 5 person can be factorial. तो इसका फार्मूला होता है n minus 1 फैक्टोरियल, तो 5 का हो जाएगा 5 माइनस 1। लास्ट टर्म बतानी है इसकी, ये होगी। Which the following is the, uh, angle is coterminal with 480 degree, तो 120 degree. For what angular value lies in the terminal side pi by 6। इन दोनों का आपने फार्मूला ओपन करना है और आंसर ये आएगा। इसका पीरियड निकालेंगे तो 2 पाई आएगा।
एरिया का सवाल बार बार आ रहा है, इसमें दो साइड एक एंगल है, तो one by two, um, A C sine alpha ये लगेगा। उसके बाद आपके पास how many signals can be light of different colours, five P three, और ये आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लीजिएगा क्या आंसर आएगा। तो sine pi plus sine into sine inverse, sine inverse sine से कट जाएगा, साइन पाई जीरो होता है, ठीक हो गया। What does sine sine stand for, तो इसमें ये आया हुआ आंसर चेक कर लेना आप लोगों ने, हो सकता है ये फार्मूला लगा के कर रहे हो। सो डेट्स इट। ये आप लोगों को कोई हेल-, अ, हेल्पफुल 40-50 mcqs मिल जाएंगे जो बार बार फेडरल बोर्ड के पेपरों में और रावलपिंडी बोर्ड, पंजाब बोर्ड के पेपर में रिपीट होते हैं।